नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। आज इस बुलेटिन में बात होगी अडानी पर राहुल के वार से बुरे फंसे पीएम मोदी की पांच दिन के विशेष संसद सत्र की। बात करेंगे मुंबई में इंडिया गठबंधन की बैठक से बैकफुट पर आई बीजेपी की, जम्मू कश्मीर चुनावों को लेकर supreme court में मोदी सरकार के बयान की। साथ ही देखेंगे कि जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी तिरछी नजर। और बुलेटिन के आखिर में बात करेंगे बीजेपी नेतृत्व की मुश्किलें बढ़ाती वसुंधरा राजे सिंधिया की। इसके साथ ही और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिवसेना यूबीटी का मोदी सरकार पर निशाना, बताया हिंदू विरोधी सरकार। कहा जब देश में मनाया जाएगा गणेश उत्सव उसी समय बुला लिया है संसद सत्र। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए डीएमआरसी ने supreme court मेट्रो स्टेशन को दुल्हन की तरह सजाया, बनकर तैयार हुआ अत्याधुनिक पैदल यात्री प्लाजा। लोकसभा चुनाव से पहले दिल्ली कांग्रेस का बड़ा फैसला, अरविंद सिंह लवली बनाए गए दिल्ली के कांग्रेस प्रमुख। शेयर बाजार में गिरावट, सेंसेक्स 255 अंक गिरकर चौसठ हजार आठ सौ इकतीस पर हुआ बंद, निफ्टी तिरानवे अंकों की गिरावट के साथ उन्नीस हजार दो सौ तिरसठ पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। आज मुंबई से rahul gandhi ने मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला। अडानी मुद्दे पर राहुल ने मोदी सरकार पर कई गंभीर आरोप लगाए। राहुल ने कहा कि देश का पैसा विदेशों में भेजा जा रहा है और देश को कंगाल किया जा रहा है। तो कैसे राहुल के बयान से बुरी फंसी मोदी सरकार, देखते हैं ये रिपोर्ट। rahul gandhi आज मुंबई पहुंचे और मुंबई पहुंचते ही उन्होंने मोदी सरकार पर तीखा हमला बोला। राहुल ने दो न्यूज़पेपर्स के हवाले से कहा कि देश का पैसा बाहर भेजा जा रहा है, ये कोई रैंडम समाचार पत्र नहीं है। ये समाचार पत्र भारत में निवेश और दुनिया में भारत के बारे में धारणा को प्रभावित करते हैं। एक अरब डॉलर भारत के बाहर गया, जो पैसा बाहर भेजा जा रहा है वो पीएम के करीबी व्यक्ति का है। कांग्रेस सांसद ने कहा कि पहला सवाल ये उठता है कि किसका पैसा है, या अडानी का पैसा है या किसी और का है। इसके पीछे के मास्टरमाइंड विनोद अडानी हैं, जो गौतम अडानी के भाई हैं। पैसे की इस हेराफेरी में दो अन्य लोग भी शामिल हैं, नासिर अली शबान अहली और दूसरे एक चीनी नागरिक चांग चुंग लिंग है। दूसरा सवाल यह है कि इन दो विदेशी नागरिकों को उन कंपनियों में से एक के मूल्यांकन के साथ खेलने की अनुमति क्यों दी जा रही है, जो लगभग सभी भारतीय बुनियादी ढांचे को नियंत्रित करती हैं। rahul gandhi ने कहा कि मामले की जांच हुई, सेबी को सबूत दिए गए और सेबी ने गौतम अडानी को क्लीन चिट दे दी। साफ है कि यहाँ कुछ गड़बड़ है। राहुल ने कहा कि जी ट्वेंटी के नेता यहाँ आ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं कि पीएम का करीबी ये व्यक्ति कौन है जिसे भारत में विशेष सुविधाएं मिली हुई हैं। rahul gandhi ने कहा कि इस मामले में सीधे-सीधे पीएम मोदी पर ही सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में पीएम मोदी अपना नाम साफ करें और बताएं कि क्या चल रहा है। कम से कम मामले की जांच के लिए जेपीसी बनाई जानी चाहिए, जांच होनी चाहिए। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि प्रधानमंत्री जांच क्यों नहीं करवा रहे हैं, वो चुप क्यों हैं और जो लोग जिम्मेदार हैं क्या उन्हें सलाखों के पीछे डाल दिया गया है।
अडानी पर rahul gandhi के खुलासे से मोदी सरकार शक के सवालों में है। सवाल तो संसद के विशेष सत्र को लेकर भी उठ रहे हैं। 20 दिन पहले ही संसद का मानसून सत्र खत्म हुआ है। अब लोगों को शीतकालीन सत्र का इंतजार था, लेकिन अचानक ही मोदी सरकार की तरफ से विशेष सत्र बुलाने का ऐलान कर दिया गया है। संसद का ये विशेष सत्र क्यों बुलाया जा रहा है और कब से शुरू होगा संसद का ये सत्र, देखते हैं ये रिपोर्ट। मोदी सरकार ने अचानक ही संसद सत्र बुला लिया है। संसद के विशेष सत्र को लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। संसद का ये विशेष सत्र 18 सितंबर से 22 सितंबर तक चलेगा, जिसमें 5 बैठकें होंगी। सरकार ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। तो दूसरी ओर सवाल ये भी उठ रहा है कि अचानक संसद के विशेष सत्र को बुलाने की जरूरत क्या पड़ गई है। दावा किया जा रहा है कि इस समय मोदी सरकार दबाव में दिखाई दे रही है। इंडिया गठबंधन का दबाव तो उस पर पड़ ही रहा है, लेकिन इस समय वो दूसरे मोर्चे पर भी घिरी दिखाई दे रही है। खासतौर पर जिस तरह से ईडी प्रमुख संजय मिश्रा के मामले में supreme court ने सरकार को जमकर सुनाया और सरकार की पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई करते हुए यहां तक कह दिया कि 15 सितंबर के बाद संजय मिश्रा ईडी प्रमुख के पद पर नहीं रहेंगे। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि सरकार ईडी प्रमुख को लेकर कोई कानून ला सकती है। चर्चा तो यहां तक हो रही कि सरकार संजय मिश्रा को लेकर कोर्ट के फैसले को संसद में पलट भी सकती है। इसके साथ ही अडानी मामले को लेकर भी सरकार कोई बीच का रास्ता संसद सत्र के दौरान तलाश कर सकती है। विशेष सत्र होने के चलते विपक्ष किसी विशेष मुद्दे पर चर्चा का दबाव सरकार पर नहीं बना पाएगा और ऐसे में केंद्र सरकार कोई चौंकाने वाला कदम उठा सकती है और ये चौंकाने वाला कदम संसद भंग करने का भी हो सकता है, जिससे इस साल चुनाव कराए जा सकते हैं। क्योंकि जिस तरह से इंडिया गठबंधन मजबूत होता जा रहा है, उससे सरकार दबाव में दिखाई दे रही है। संकेत इस बात के भी हैं कि सीएए, एनआरसी से जुड़ा कोई बिल सरकार ला सकती है। सवाल कई उठ रहे हैं और जिस तरह से विशेष सत्र बुलाया गया है, उससे साफ है कि मोदी सरकार दबाव में है। संसद के विशेष सत्र से साफ है कि आने वाले दिन मोदी सरकार के लिए दिक्कतों से भरे होंगे। दिक्कत में तो इंडिया गठबंधन ने भी बीजेपी को डाल दिया है। आज और कल पूरे देश की नजरें मुंबई में इंडिया गठबंधन की बैठक पर है, जिसके लिए 28 दलों के प्रमुख नेता मुंबई में हैं। मुंबई में सबसे खास एंट्री रही rahul gandhi की, जो अपनी मां सोनिया गांधी के साथ मुंबई पहुंचे। विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक दलों के नेताओं की ये तीसरी बैठक है। तो आज बैठक में क्या रहा खास, देखते हैं ये रिपोर्ट। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया की तीसरी बैठक मुंबई में 2 दिन चलने वाली है। बैठक में 28 पार्टियों के करीब 63 नेता शामिल हैं। बैठक में इंडिया गठबंधन का लोगो जारी होगा। गठबंधन के संयोजक के नाम का ऐलान हो सकता है। इंडिया के कोऑर्डिनेशन कमेटी पर मोहर लग सकती है। इसके अलावा गठबंधन के हेड ऑफिस को लेकर बातचीत की जा सकती है। इंडिया गठबंधन की रैली और उससे जुड़े आंदोलन पर विचार किया जा सकता है। साथ ही गठबंधन के तले कुछ और पार्टियों को लाने की चर्चा हो सकती है और मैनिफेस्टो और सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत होने की संभावनाएं हैं। बैठक की सबसे खास बात यह है कि कौन सा दल कहां से कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा, यानी सीट शेयरिंग के मुद्दे पर विस्तार से चर्चा हो रही है।
आज विपक्षी दलों के नेता होटल में जमा हुए और फिर वहाँ डिनर है। इस रात्रि भोज का आयोजन उद्धव ठाकरे ने किया। विपक्षी दलों के नेता 2024 लोकसभा चुनाव में एनडीए का मुकाबला करने के लिए संयुक्त प्रचार रणनीति और अपने सदस्यों के बीच मतभेदों को दूर करने पर चर्चा कर रहे हैं। उनके गठबंधन के साझा न्यूनतम कार्यक्रम का मसौदा तैयार करने, देश भर में आंदोलन करने के लिए संयुक्त योजनाएँ बनाने और सीट बंटवारे के लिए कुछ समितियों की घोषणा करने की भी संभावना है। इंडिया गठबंधन पर उद्धव ठाकरे गुट के नेता आदित्य ठाकरे ने कहा, जिस तरह से बीजेपी हमें निशाना बना रही है उससे पता चलता है कि वो इंडिया गठबंधन और हमारी जीत से डरे हुए हैं। उनकी नफरत देश और संविधान से है और हम उन्हें जीतने नहीं देंगे। भाजपा के पास कोई विकल्प नहीं है, लेकिन हमारे पास पीएम चेहरे के लिए कई विकल्प हैं। आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने कहा कि लोकतंत्र की रक्षा करना हमारा फर्ज है, देश की एकता और अखंडता बचाना विपक्ष की जिम्मेदारी। एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने कहा कि दुनिया में हमारी पहचान इंडिया से है, विपक्ष से सरकार परेशान है, इसका मतलब विपक्ष अच्छा कर रहा है। इधर इंडिया की बढ़ती ताकत से बीजेपी खेमे की चिंता बढ़ती जा रही है। वहीं मुंबई से इंडिया को लेकर बड़े ऐलान हो रहे हैं। आज मुंबई में सबसे ज्यादा चर्चा में rahul gandhi रहे, यानी मुंबई में भी rahul gandhi की भूमिका खास है। इंडिया की बढ़ती ताकत से बीजेपी का डर साफ नजर आ रहा है। वहीं बीजेपी सरकार ने बता दिया है कि जम्मू कश्मीर में कब होंगे चुनाव। आज supreme court में अपना जवाब दाखिल करते हुए केंद्र ने कहा कि राज्य में जल्द चुनाव कराए जाएँगे।
केंद्र सरकार ने अनुच्छेद 370 को लेकर हो रही सुनवाई के दौरान supreme court में जम्मू कश्मीर में चुनाव कराए जाने को लेकर बड़ी बात कही है। केंद्र ने supreme court में कहा है कि हम जम्मू कश्मीर में किसी भी वक्त चुनाव कराने को तैयार हैं। केंद्र सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि लेह में स्थानीय चुनाव हो चुके हैं, जबकि कारगिल में चुनाव होने हैं। उन्होंने आगे कहा कि जम्मू कश्मीर में आतंकवादी घटनाओं में पैंतालीस दशमलव दो फीसदी की कमी आई है। मैं 2018 की स्थिति की तुलना 2023 की स्थिति से कर रहा हूं। वहीं घुसपैठ में नब्बे दशमलव दो फीसदी की कमी आई है। ये सभी आंकड़े बताते हैं कि जम्मू कश्मीर में हालात बेहतर हो रही हैं। जम्मू कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा देने को लेकर केंद्र ने supreme court में कहा कि फिलहाल वो एक सटीक समय अवधि में असमर्थ है, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश केवल एक अस्थायी घटना है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने आगे कहा कि अकेले जनवरी 2022 में 1.8 करोड़ पर्यटक आए और 2023 में 1 करोड़ पर्यटक आए हैं। मैं आपको बता दूं कि केंद्र ये कदम केवल यूटी होने तक ही उठा सकता है। केंद्र चुनाव के लिए तैयार है, लेकिन राज्य और केंद्रीय चुनाव आयोग को ये तय करना है कि इसे कब कराना है। हम बताना चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर में फिलहाल हालात सुधर सकते हैं। केंद्र के इन तर्कों पर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि केंद्र के इस जवाब से मामले की संवैधानिकता तय करने में कोई असर नहीं होगा। हम इस मामले की संवैधानिकता को तय करेंगे। दरअसल कपिल सिब्बल ने कहा था कि अदालत को इस क्षेत्र में नहीं जाना चाहिए, तो अब देखना होगा कि जम्मू कश्मीर में कब तक चुनाव हो पाते हैं।
supreme court के सवालों से मोदी सरकार दबाव में है। दरअसल मणिपुर में भी बीजेपी दबाव में है, क्योंकि बीजेपी राज्य में शांति स्थापित करने में पूरी तरह से नाकाम है। राज्य में अब तक जातीय संघर्ष जारी है, जिसमें एक बार फिर दो लोगों की जान चली गई। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
मणिपुर की स्थिति काफी चिंताजनक बनी हुई है। लगभग चार महीने से राज्य में अशांति फैली हुई है।
मणिपुर में जो हो रहा है उसने सभी को हैरान परेशान कर दिया है। अभी तक 160 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। प्रदेश में 12 घंटे में दो लोगों की जान जा चुकी है। राज्य में हालात एक बार फिर से बिगड़ गए हैं। जातीय हिंसा की आग में जल रहे मणिपुर में आज सुबह एक बार फिर हिंसा भड़क गई। दरअसल बिष्णुपुर जिले के खोईरेंटेक, तलहटी, फुट हिल्स और चूराचांदपुर जिले के चिंगफेई और खोसाबुंग इलाके में पुलिस को दो गुटों के बीच गोलीबारी की सूचना मिली थी। इस घटना में दो लोगों की जान चली गई। इस घटना को लेकर अधिकारियों का कहना है कि बुधवार शाम को कुछ घंटों के लिए शांति के बाद फिर से राज्य में हिंसा भड़क उठी है। गौरतलब है कि गृह मंत्री अमित शाह ने मणिपुर का दौरा किया। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा को मैतई और कुकी समुदाय के बीच खाई पाटने की जिम्मेदारी दी गई, लेकिन मणिपुर में हिंसा लगातार जारी है और हर कोई यही सोचकर हैरान है कि आखिर क्या वजह है कि केंद्र और राज्य सरकार चार महीने से जारी तनाव और हिंसा को काबू में नहीं कर पा रही है।
मणिपुर मुद्दे पर मोदी सरकार की नाकामी फिर चर्चा में है। चर्चा में तो सिंधिया भी बने हुए हैं। मध्य प्रदेश बीजेपी में बगावत के सुर तेज हो गए हैं। अभी तक तो पार्टी के पदाधिकारी ही इस्तीफा देकर कांग्रेस में जा रहे थे, लेकिन अब विधायकों ने भी इस्तीफा देना शुरू कर दिया है और इस बार भी विधायकों के इस्तीफे की शुरुआत ज्योतिरादित्य सिंधिया के गढ़ से हुई है।
सिंधिया को लेकर कांग्रेस नेताओं की भविष्यवाणी सच साबित होती दिख रही है। कांग्रेस नेताओं का दावा था कि विधानसभा चुनाव करीब आएंगे तो ग्वालियर चंबल संभाग से बीजेपी के कई विधायक इस्तीफा देकर कांग्रेस में शामिल होंगे और अब बीजेपी में विधायकों के इस्तीफे की शुरुआत हो गई है। ज्योतिरादित्य सिंधिया के चुनाव क्षेत्र शिवपुरी की कोलारस सीट से बीजेपी विधायक वीरेंद्र सिंह रघुवंशी ने बीजेपी कार्य समिति से इस्तीफा दे दिया है। अपने इस्तीफे का ऐलान करते हुए उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनके समर्थकों पर निशाना साधा है। रघुवंशी ने कहा कि पूरे ग्वालियर चंबल में मेरे जैसे कई कार्यकर्ता हैं जिनकी उपेक्षा नई नए भाजपाई कर रहे हैं। सिंधिया पर तीखा तंज कसते हुए रघुवंशी ने कहा कि 2020 में सिंधिया ने यह कहकर कांग्रेस की सरकार गिराई थी कि किसानों का दो लाख का कर्ज माफ नहीं किया जा रहा, पर बीजेपी की सरकार बनने के बाद सिंधिया ने किसान कर्ज माफी करना तो दूर, आज तक कर्ज माफी की बात नहीं की। कहा जा रहा है कि जल्द ही रघुवंशी कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। दावे तो ये भी किए जा रहे हैं कि कुछ दिनों पहले ही दिग्विजय सिंह के बेटे और राघोगढ़ से विधायक जयवर्धन सिंह शिवपुरी के दौरे पर आए थे। इस दौरान उनकी रघुवंशी से बात भी हुई थी और अब उनका इस्तीफा हो गया है। रघुवंशी 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए थे। उस समय भी उनके इस्तीफे के पीछे सिंधिया को ही सबसे बड़ा कारण बताया गया था और इस बार भी सिंधिया के चलते वो बीजेपी छोड़ गए हैं।
मध्य प्रदेश के बाद देखते हैं कि जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी तिरछी नजर।
28 दलों के साथ गेटवे ऑफ इंडिया के शहर मुंबई में इंडिया गठबंधन के लोग जमा हुए हैं। यही अगले बदलाव के रास्ते का दरवाज़ा है, लेकिन याद रहे अभी सिर्फ दरवाज़ा ही तैयार हुआ है, बुलंद इमारत बनना अभी बाकी है।
बहुत बहुत शुक्रिया इरफान जी। और बुलेटिन के आखिर में बात वसुंधरा राजे सिंधिया की। राजस्थान बीजेपी में चल रहा टकराव अब सड़क पर आ चुका है। वसुंधरा समर्थक विधायक कैलाश मेघवाल के मोदी सरकार के मंत्री पर दिए गए बयान का मामला अभी शांत भी नहीं पड़ा था कि अब वसुंधरा राजे सिंधिया के ऐलान ने पार्टी को बैकफुट पर धकेल दिया है। तो क्या है वसुंधरा राजे सिंधिया का ऐलान, देखते हैं ये रिपोर्ट।
राजस्थान बीजेपी में टकराव सड़क पर आ चुका है। वसुंधरा समर्थक लगातार बीजेपी हाईकमान पर दबाव बना रही हैं कि राज्य को सीएम फेस घोषित किया जाए, लेकिन पार्टी ने इस मांग से साफ इनकार कर दिया है। तो वसुंधरा भी अपने अंदाज में बीजेपी को जवाब दे रही है। दो सितंबर से राजस्थान में बीजेपी की परिवर्तन यात्राएं शुरू हो रही है। अभी तक इस तरह की यात्राओं की कमान वसुंधरा राजे के पास ही रहती थी, लेकिन इस बार वसुंधरा की जगह पार्टी के नेताओं को सामूहिक जिम्मेदारी सौंपी गई है। और अब इसके जवाब में परिवर्तन यात्रा से ठीक एक दिन पहले वसुंधरा धार्मिक यात्रा पर निकल रही है। वसुंधरा के देश दर्शन प्लान से बीजेपी बैकफुट पर दिखाई दे रही है। अपनी यात्रा की शुरुआत वसुंधरा राजसमंद जिले में स्थित चारभुजा मंदिर से करेंगी। यहाँ दर्शन के बाद राजे हेलीकॉप्टर से नाथद्वारा पहुंचेंगी। नाथद्वारा दर्शन करने के बाद राजे सीधे बांसवाड़ा जिले में स्थित त्रिपुरा सुंदरी मंदिर जाएंगी। इस दौरान वसुंधरा राजे सिंधिया शक्ति प्रदर्शन भी करेंगी। वसुंधरा मंदिर यात्रा करेंगी, लेकिन 2 सितंबर को बीजेपी की परिवर्तन यात्रा के कार्यक्रम में शामिल होंगी, इस पर तस्वीर साफ नहीं हुई है, क्योंकि उनके जाने का कार्यक्रम अभी तय नहीं हुआ है। यानी वसुंधरा ने सीधे सीधे बीजेपी को चुनौती दे दी है। दूसरी ओर वसुंधरा समर्थक कैलाश मेघवाल ने भी बीजेपी की मुश्किल बढ़ा दी है। मेघवाल ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को भ्रष्ट बताया है।
तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।